नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करेंगे World Air Quality Report 2021 का। मतलब इस रिपोर्ट में कहा गया है कि दिल्ली भैया फिर से टॉप कर गई है, चौथी बार टॉप कर रही है Air Pollution के अंदर, यानी वायु प्रदूषण जो दिल्ली में है पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा प्रदूषित राजधानी का खिताब जो है वो दिल्ली को दे दिया गया है। तो भैया मुबारक हो, आप फिर से टॉप कर रहे हो। चलिए, किसी चीज में तो टॉप हो ही रहे हैं। तो आज हम जानेंगे अपनी इस वीडियो में कि PM 2.5 क्या है, भैया PM 2.5 क्या है, PM 10 क्या है, तो इन सब बातों को हम इस वीडियो में अच्छे से कवर करेंगे। Air Pollution से हर साल कितनी मौतें हो रही हैं, कितना ज़्यादा इसको रोकने के लिए पैसा खर्च हो रहा है, तमाम बातों की जो है हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। पीडीएफ के लिए आप लोगों को बता देता हूं कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी। पीडीएफ एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ को। या फिर एक काम करिए, टेलीग्राम ओपन कर लीजिए, Self Study लिख लीजिए और वहां पर आपको इस तरीके का आइकन नजर आएगा और आप सीधे ऐसे ज्वाइन हो सकते हैं। साढ़े नौ हज़ार, नौ हज़ार नौ सौ के आसपास जो है वहां पर बच्चे जुड़े हुए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, जो रिपोर्ट आई है विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2021, ये क्या काम करती है। इस रिपोर्ट में क्या बताया गया है कि पूरी दुनिया के अंदर जो एयर जो क्वालिटी है वो कैसी है, कहाँ पर कम है Air Pollution, कहाँ पर ज़्यादा है Air Pollution, उसके बारे में इस रिपोर्ट के अंदर दिया गया है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत में 35 ऐसे शहर हैं जो टॉप 50 के अंदर अपनी जगह बनाए रखे हुए हैं Air Pollution के मामले में। तो मतलब <laughs> इसको क्या कह सकते हैं हम, गर्व की बात कह सकते हैं क्या कि 35 शहर भारत के जो Air Pollution में टॉप 50 में आते हैं। कमाल की बात हो गई। तो चलिए बात करते हैं कि भाई ये ये रिपोर्ट निकाली किसने है, कौन है इसको बनाने वाला। तो इस रिपोर्ट का नाम है IQ Air। ये जो है विश्व, ये स्विस ग्रुप है, एक स्विस ग्रुप है जो क्या काम करता है, पर्टिकुलेट मैटर 2.5। देखिए पी पी का मतलब होता है पर्टिकुलेट, एम का मतलब होता है मैटर। ये स्विस ग्रुप क्या करता है, PM 2.5 कि भैया एक एरिया है एक मीटर क्यूब, एक मीटर क्यूब का जो एरिया दिखाया मतलब कि वॉल्यूम है, इस वॉल्यूम के अंदर कितनी ज्यादा PM 2.5, PM 2.5 जो है वो प्रेजेंट है, इसको मापने का काम करता है। अगर ज्यादा होंगे, अगर ज्यादा होंगे तो समझो बहुत ज्यादा पॉल्यूशन है, अगर कम होंगे तो समझो पॉल्यूशन नहीं है। तो ये काम करता है IQ Air, जो एक स्विस ग्रुप है। ये IQ Air क्या करता है, ये सरकारों को, गवर्नमेंट को, जो रिसर्चर्स हैं, जो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, जो इंडस्ट्रीज हैं, जो सिटीजन हैं, उनको अपने साथ लेके चलते हैं और उनको एजुकेट करता है, उनको मोटिवेट करता है कि भैया वायु गुणवत्ता में कैसे सुधार किया जाए, साथ ही साथ एयर क्वालिटी को मतलब कि Air Pollution को कैसे कम किया जाए और शहरों को कैसे साफ किया जा सकता है। तो ये काम करता है IQ Air, जो एक स्विस ग्रुप है। अब बात करते हैं कि इस रिपोर्ट की जरूरत क्यों पड़ी। देखिए, आज की डेट में वायु प्रदूषण जो है वो दुनिया का सबसे खतरनाक, मतलब पर्यावरण के कारण, खराब पर्यावरण के कारण जो स्वास्थ्य खराब हो रहा है उसमें सबसे बड़ा रोल कौन निभा रहा है? वायु प्रदूषण निभा रहा है। और कहा गया है कि दुनिया भर में एक साल के अंदर लगभग 70 लाख मौतें हो रही हैं केवल और केवल वायु प्रदूषण के कारण। वायु प्रदूषण से अस्थमा से लेकर कैंसर, फेफड़ों की बीमारी, हार्ट की मतलब कि दिल दिल रोग मतलब हृदय रोग, कई सारी बीमारियां जो हैं वो वायु प्रदूषण के कारण हो रही हैं। और आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि वायु प्रदूषण को कम करने के लिए जितना इसके ऊपर पैसा खर्च किया जाता है, इसके ऊपर जो लागत आ रही है, इस पर कॉस्ट जो हो रहा है वो हो रहा है आठ बिलियन अमेरिकी डॉलर का। आठ बिलियन अमेरिकी डॉलर का दैनिक आर्थिक लागत है ये, दैनिक यानी कि डेली का इसमें बताया गया है। और इसमें कहा गया है ये जो आठ बिलियन अमेरिकी डॉलर है ये थ्री टू फोर परसेंट है किसका? जीडब्ल्यूपी का, यानी कि ग्रोस वर्ल्ड प्रोडक्ट का। ग्रोस वर्ल्ड प्रोडक्ट का ये क्या होता है? आपने जीडीपी सुना है ना, जीडीपी, जीडीपी क्या होती है? ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। हर एक देश की अपनी अपनी जीडीपी होती है। ऐसे काफी सारे देशों की जीडीपी को मिलाकर जीडब्ल्यूपी बनाया जाता है। क्लियर? तो उसके बराबर ये होता है, उसमें से तीस, तीन से चार परसेंट, तीन से चार परसेंट का यहाँ पर खर्चा बताया जाता है किसके ऊपर? वायु प्रदूषण के ऊपर हो रहा है। अब यहाँ पर बोला गया है कि जो वायु प्रदूषण के कारण सबसे ज्यादा जो प्रभावित जो लोग होते हैं वो ऐसे होते हैं जिनकी जो कह सकते हैं कि अपने शरीर की वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं शारीरिक रूप से, उनके अंदर की इम्यूनिटी शक्ति इतनी ज़्यादा स्ट्रोंग नहीं है, असुरक्षित हैं वो, उनको सबसे ज़्यादा खतरनाक, उनके लिए खतरा हो जाता है। जैसे कि जो बच्चे हैं, इसमें बोला गया है कि 2021 में एक अनुमान के अकॉर्डिंग लगभग जो पाँच साल से जो कम उम्र के जो बच्चे हैं या पाँच साल की उम्र के बच्चे हैं, चालीस हज़ार मौतें हुई हैं केवल और केवल PM 2.5 के कारण। अभी बताऊंगा आपको कि PM 2.5 है क्या। और इसके अलावा बोला गया है कि कोविड नाइन्टीन एक तो ये आ गया, ऊपर से PM 2.5 तो था ही, इन दोनों ने मिलकर यानी प्लस होकर ऐड होकर भैया इतना ज़्यादा खतरनाक माहौल क्रिएट कर दिया है कि इससे और ज़्यादा मौतें होने की संभावना बताई जा रही है और खतरा बढ़ गया है। अब आगे चलते हैं, PM 2.5 के बारे में बात करते हैं कि PM 2.5 क्या है। देखिए, एक तो ये जो रिपोर्ट लाई गई है वो 6475 शहरों में जो 117 देशों में है, इनके ऊपर रिसर्च की गई, जहां पर ये PM 2.5 की जो रिपोर्ट है वो निकाली गई है। ये PM 2.5 यानी 2.5 ये क्या है? माइक्रोन है। माइक्रोन का मतलब यहां पर आपके सामने ये जो बड़ा सर्कल दिख रहा है ना, ये बड़ा सर्कल एक्चुअल में ये ह्यूमन हेयर है। आप जो मतलब इंसानी बाल देखते हैं ना, उसके जो डायमीटर होता है, उसकी मोटाई कितनी होती है वो यहाँ पर आपके सामने दिखाई गई है। ये मोटाई है एक ह्यूमन हेयर की। अब PM 2.5 का है, ये देखिए, ये रहा PM 2.5, और PM 10 का है, ये रहा PM 10, यानी कि बाल से भी लगभग 30 गुना छोटा होता है PM 2.5, जिसको हम देख नहीं सकते।
एक मीटर में एक मीटर में माइक्रोन कितने आते हैं? एक मीटर में अगर मैं माइक्रोन की बात करूं तो 10 लाख माइक्रोन आते हैं एक मीटर में। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि 2.5 माइक्रोन है ये, तो कितना ज्यादा छोटा कण होगा जिसके कारण जो है सबसे ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है लोगों को। अब पर्टिकुलेट के अंदर छह नियमित रूप से मापे गए वायु प्रदूषक में से एक है ये, और आमतौर पर स्वास्थ्य में पड़ने वाले प्रभाव और पर्यावरण की व्यापकता के कारण मानव स्वास्थ्य के लिए सबसे हानिकारक है ये PM 2.5 और PM 10 भी दोनों आती हैं। और PM 2.5 काफ़ी रीजन से जो है वो जनरेट होता है, उत्पन्न होता है, जैसे कि रासायनिक संरचना होगी, भौतिक विशेषताएं भिन्न भिन्न हो सकती हैं। अब यहाँ पर देखो PM 2.5 जो है वो रासायनिक घटनों से, जैसे सल्फेट हो गया, नाइट्रस हो गया, ब्लैक कार्बन हो गया, अमोनिया, ये PM 2.5 में आ गया। सिंपल भाषा में बोलूं तो PM 2.5 कहाँ कहाँ से आता है? देखिए PM 2.5 आप जो गाड़ियां देखते हैं ना, गाड़ियों से एग्जॉस्ट से जो धुआं निकल रहा है ना, ये वही है। साथ ही साथ जो बिजली बन रही है, बिजली से जो धुआं बनता है ना, वो वही, ये वही है। औद्योगिक यानी जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कार्यक्रम हो रहा है, उससे निकलने वाली जो प्रदूषण है, ये PM 2.5 उसी से भी निकलता है। कृषि प्रक्रियाएं से, कृषि प्रक्रियाओं के निर्माण और जो लकड़ियां जलाई लकड़ियां जो जलाई जाती हैं या फिर कोयला जो जलाया जाता है, उससे जो निकलता है वो PM 2.5 है, ठीक है। और PM 2.5 का सबसे सबसे कॉमन उदाहरण मैं आप लोगों को दूं वो है धूल भरी आंधी, बालू बालू के तूफान के और जंगल की आग, ये PM 2.5 के सबसे आम कण हैं। मतलब यहाँ से जो है PM 2.5 निकलता है। हम बाहर निकलते हैं, आपको कभी धुंधला धुंधला आपको दिल्ली के अंदर देखने को मिलेगा कि बहुत ज़्यादा धुंधला धुंधला भी आपको नजर आता है, कि वो इसलिए क्योंकि वहाँ पर PM 2.5 काफ़ी ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट होता है और आपको पता ही नहीं चलता, आपने सांस ली और आपके शरीर के अंदर PM 2.5 पहुंच गया, और इससे काफ़ी ज़्यादा बीमारियां होती हैं। जैसे मैंने कहा ना कि 70 लाख लोग जो हैं वो हर साल वायु प्रदूषण के कारण पूरी दुनिया के अंदर जो है अपनी जान गंवा चुके हैं और गंवा भी रहे हैं। अब भारत के पर्सपेक्टिव से बात कर लेते हैं। देखिए वायु गुणवत्ता सुधार में भारत सरकार ने काफ़ी काम किया, तीन साल से इसके ऊपर काम कर रही है। तो तीन साल से काम करने के ऊपर PM 2.5 जो है वो कितना लेकर आ गई है सरकार। देखिए PM 2.5 2021 में 58.58.1 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर तक पहुंचा दिया है। यानी कि एक घन मीटर में, ये एक घन मीटर में मान लेता हूं, यहां पर 58 माइक्रोग्राम माइक्रोग्राम जो है वो एक कह सकते हैं कि PM 2.5 का स्तर पहुंच चुका है। 2019 में अगर मैं बात करूं पूर्व संगरोधक सांद्रता से, ये उसके बराबर पहुंच गए। 2019 में जो मापी गई थी उसके बराबर लेकर आ गए हैं। 2021 में ही बताया गया है कि जो सेंट्रल एशिया है और जो साउथ एशिया है उसमें से अगर मैं बात करूं 15 जो सबसे ज्यादा प्रदूषित शहर हैं उसमें से 11 जो शहर हैं वो भारत के हैं।
और PM 2.5 मुंबई में 2021 में एक औसत यानी एक एवरेज के अकॉर्डिंग बात करें, वार्ष यानी ईयर का जो एवरेज इसमें निकाला गया है वो है 46.4 माइक्रोग्राम क्यूबिक मीटर दर ये दर्ज किया गया है। ये कितना है भैया? जितना WHO ने कहा रखा है कि भाई इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, उससे ये 9 गुना ज़्यादा है। मतलब कितने लेवल पे हम पहुंच चुके हैं आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। अब बात करेंगे भारत के सामने कितनी चुनौतियां हैं, भाई क्या क्या प्रॉब्लम आ रही हैं भारत के सामने कि भाई इस वायु प्रदूषण के कारण या रोकने के लिए। देखो, भारत में वायु प्रदूषण का सबसे ज़्यादा स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ रहा है, इसी वायु प्रदूषण के, के कारण पड़ रहा है। सबसे बड़ा जो रोग कह सकते हैं कि दूसरा सबसे बड़ा रोग किसके कारण हो रहा है, इस वायु प्रदूषण के कारण हो रहा है। और कहा जा रहा है कि जो इससे सालाना का जो खर्चा है वो 150 बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक होने का अनुमान है। और भारत में जो वायु प्रदूषण है उसके प्रमुख स्रोतों में कौन कौन से आते हैं? मैंने जैसे कहा अभी आपने देखा हो ना, वा, वाहन के उत्सर्जन, जो व्हीकल होते हैं उससे जो धुआं निकल रहा है, एक तो वे, तभी तो बोला जा रहा है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल का यूज़ करो, इलेक्ट्रिक व्हीकल का यूज़ करो। वो इसीलिए भी बोल रहे हैं क्योंकि एक तो तेल महंगा हो रहा है, ऊपर से भैया वायु प्रदूषण बहुत ज़्यादा हो चुका है, उसको कम करना है। दूसरा, विद्युत उत्पादन से, औद्योगिक अपशिष्ट से। वैसे आप कहोगे कि सर आप कह रहे हो कि इलेक्ट्रिक व्हीकल का यूज़ करो, इलेक्ट्रिक व्हीकल से भी तो यहाँ पर जनरेट करने से तो हो रहा है, लेकिन भारत सरकार इसके ऊपर भी काम कर रही है, अलग अलग तरीके से विद्युत उत्पादन रिन्यूएबल एनर्जी के जैसे लेकर आ रहे हैं। तो वहाँ पर कहा कहा जा रहा है कि उससे वायु जब विद्युत जनरेट होगी तो वहाँ पर प्रदूषण नहीं होगा। औद्योगिक अपशिष्ट से खाना पकाने हेतु जो बायोमास का जो बायोमास को जलाया जलाया जाता है, जो कंस्ट्रक्शन हो रही है या फसल जलाने, आप देखते हो ना पराली जलाई जाती है, उससे क्या होता है कि काफ़ी ज़्यादा धुआं जो है वो दिल्ली की तरफ आता है और वो PM 2.5 में एक तरीके से समझो सोने पे चांदी, मतलब चांदी पे सोना, मतलब जो भी है अपने आप ही पूरा कर लेना मुहावरा, मेरे अब इसकी पूरा दिमाग से पता नहीं कौन सा था, आ, तो उसके ऊपर एक तरीके से काम करता है, सोने पे सुहागा, सच्ची सोने पे सुहागे वाली बात कर देते हैं। अब आगे चलते हैं। देखिए, भारत सरकार ने 2019 में एक कार्यक्रम चलाया था। आ, क्या था वो कार्यक्रम? नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम, जिसके तहत ये बहुत बात बोली गई थी कि, कि 2024 तक इस योजना के तहत कि जितने भी ऐसे शहर हैं जहां पर PM 2.5 जो है वो बहुत ज़्यादा है, उसको 20 से 30% तक कम करेंगे और साथ ही साथ वायु गुणवत्ता की निगरानी में मतलब कि मॉनिटरिंग बढ़ा देंगे कि भैया यहाँ पर कैसी कैसी एयर air quality है, उसको जांचने के लिए वहाँ पर मॉनिटरिंग की जाएगी। साथ ही साथ जो शहर हैं, जो राज्य विशिष्ट हैं, वहाँ पर स्वच्छ वायु के लिए प्रोग्राम चलाए जाएंगे, उनको शिक्षित किया जाएगा और वहाँ पर मॉनिटरिंग की जाएगी। ये भारत सरकार ने एक स्कीम के तहत चीज़ें चला रखी हैं। साथ ही साथ आपको पता है कि देखिए कोविड नाइन्टीन महामारी आ गई थी, उसके कारण क्या हुआ, लॉकडाउन लगा। लॉकडाउन के कारण जो ये स्कीम थी कहीं ना कहीं इसके अंदर प्रभाव पड़ा है, लेकिन अभी तक ये मापा नहीं पाए माप नहीं पाए कि कितना ज़्यादा इसके ऊपर प्रभाव पड़ा है।
अब वायु प्रदूषण के लिए ऑलरेडी भारत सरकार ने कुछ इनिशिएटिव चला रखे हैं, जैसे कि ये वायु गुणवत्ता और मौसम मौसम पूर्वानुमान और अनुसंधान प्रणाली सफ़र जिसको कहते हैं, इसकी शॉर्ट फॉर्म हो जाएगी सफ़र, भारत सरकार ने ये चला रखा है। और वायु गुणवत्ता सूचकांक A Q I air quality index, इसमें जो है वो आठ प्रदूषकों को ध्यान में रखते हुए इसको विकसित किया गया है, जिसमें कौन कौन से शामिल हैं, इसमें P M two point five, P M ten, ammonia, lead, nitrogen oxide, sulphur, sulphur dioxide, ozone, carbon dioxide, ये सब इसके अंदर शामिल हैं, आठ, समझ रहे हो। और ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान ये भारत सरकार ने चला रखे हैं। इसके अलावा भारत सरकार ने वायु मतलब जो व्हीकल्स से प्रदूषण को कम करने के लिए बी एस सिक्स मतलब इस इंजन को यूज़ कर रहे हैं। साथ ही साथ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को बढ़ावा दिया जा रहा है, इसके अंदर इंसेंटिव दिया जा रहा है गवर्नमेंट की तरफ से। और इसके अलावा आपने सुना होगा दिल्ली के अंदर ओ डी वन की एक, एक बार जो कार्यक्रम चलाया गया था, ओ डी वन की स्कीम चलाई गई थी, तो यहाँ पर यह भी चलाया जा रहा है। साथ ही साथ वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग की स्थापना की गई है। और एक जो किसान जो है पराली ना जलाएं, एक तरीके से एक मशीन आती है टर्बो हैप्पी सीडर, इसका यूज़ करें, इसको खरीदने के लिए भारत सरकार जो है वो किसानों को सब्सिडी दे रही है। तो ऐसा नहीं है कि भारत सरकार कर नहीं रही है, ऑब्वियसली कर रही है, लेकिन ये चीज़ें अभी भी कंट्रोल में नहीं आ रही हैं। तो आगे की राह क्या हो सकती है? बड़ी सिंपल सी है। <laughs> सिंपल तो क्या है, मतलब इसको मानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए, चार पिलर रणनीति का प्लान किया गया था WHO के द्वारा। वो क्या है कि अगर इसका एक रोड मैप तैयार किया गया था, अगर इसको सही ढंग से मान लिया गया तो आने वाले टाइम में जो है वायु वायु प्रदूषण जो है वो कम हो सकता है। वो क्या है, एक तो जितना हो सकता है कि नॉलेज देनी होगी लोगों को, समझाना होगा वायु प्रदूषण के बारे में, उसे कम करने के लिए उनको सब कुछ एक्सपेंड करनी होगी नॉलेज बेस को। साथ ही साथ मतलब सरकार को खुद को भी सीखने की जरूरत है, एक्सपेंड करना होगा नॉलेज को, सीधी सी बात यहाँ आती है। और यहाँ पर मॉनिटरिंग और रिपोर्टिंग करनी होगी, लगातार आपको वायु प्रदूषण के ऊपर मॉनिटरिंग करनी होगी, कहाँ पर बढ़ रहा है उसकी रिपोर्ट आपको पेश करनी होगी, सब कुछ चीज़ें करनी होगी। साथ ही साथ अकेले नहीं कर सकते, पूरे ग्लोबल को एक साथ लेके चलना होगा, कोऑर्डिनेट बनाना होगा। और जितने भी इंस्टीट्यूट हैं जो यहाँ पर रोकने का काम कर रहे हैं उनको सुदृढ़ यानी कि उनको स्ट्रेंथ करनी होगी, उनकी कैपेसिटी बढ़ानी होगी। क्लियर। अब एक ये पॉइंट जो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, अन्याय को संबोधित करना यानी एड्रेसिंग एड्रेसिंग इनजस्टिस। इसका क्या मतलब हुआ, आप देख रहे हो कि इतनी सारी इंडस्ट्रीज हैं, वो उन इंडस्ट्रीज से जो है वो धुआं निकल रहा है। भाई उस गरीब इंसान का क्या जो बाहर रेडी लगा रहा है या फिर एक तरीके से नॉर्मल काम कर रहा है, वो तो वायु प्रदूषण नहीं कर रहा, लेकिन वो सबसे ज़्यादा बाहर रह रहा है, उसके ऊपर ज़्यादा अफेक्ट हो रहा है वायु प्रदूषण का। तो आपको एक प्रदूषण प्रदूषणक भुगतान सिद्धांत इसको लागू करना होगा, कहीं ना कहीं इन लोगों को रियायत मिल सके। साथ ही साथ जो भी इंडस्ट्रीज ऐसी हैं जिनके कारण पर्यावरण के अंदर प्रदूषण बढ़ रहा है, तो आपको एक पर्यावरण टैक्स यानी यहाँ पर एक एनवायरनमेंट टैक्स लगाना होगा, ताकि इस पर्यावरण के ऊपर वो कुछ ना कुछ जो भी उन्होंने खराब करने का काम किया है उसको कम करने के लिए रुपए यहाँ से लिया जा सके। अब यहाँ पर आपके सामने है कि top five most polluted countries in twenty countries in twenty twenty one. सबसे नंबर वन पे हमारा दमाद दमाद क्या कह सकते हैं, हमारा पोता है, पोता 76.9।
यहाँ पर फिर है चाड, फिर है पाकिस्तान, हमारा बेटा आता है, फिर तजाकिस्तान, फिर India. India यानी कि टॉप फाइव में आ रहा है नीचे, लेकिन टॉप पॉल्यूटेड अगर मैं बात करूं तो ये आ जाता है हमारे सामने, दिल्ली आ जाता है वर्ल्ड की टॉप पॉल्यूटेड कैपिटल के अंदर। क्लियर? तो उम्मीद करता हूं कि ये सारा कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो भैया शेयर कर सकते हो चैनल को एज वेल एज वीडियो को भी। Thank you.